टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, बाहर से मत निकल लियो, ठीक है। एंड अगर पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हैं आप लोग तो most welcome in this family. And channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन प्रेस इसलिए कीजिएगा बिकॉज़ सारा आपका स्टडी कंटेंट है और इसीलिए आप वीडियो मतलब चैनल पे आए होंगे तो नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिले कि क्या कंटेंट अपलोड हुआ है। देखना ना देखना आपकी चॉइस है, बट आपको इन्फॉर्मेशन मिले, इसलिए बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। राजस्थान में हम लोग रह रहे हैं, राजस्थान के अंदर जनजातियाँ बहुत हैं हमारी, ठीक है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है, कुछ नया जानने को इसमें मिलेगा, इसलिए इंटरेस्टिंग भी है। इससे पहले राजस्थान के जो नृत्य हैं वो टॉपिक्स टॉपिक चल रहा था अपना, उसके तीन से चार वीडियोस बने हुए हैं, बस मैं पब्लिश कर दूंगी उनको, तो वो आपका टॉपिक चल रहा था। अब ये दो टॉपिक्स मैं स्टार्ट कर रही हूँ, और जनजाति और चित्रकला दोनों ही बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं और बहुत अच्छा आपके जैसे कि चित्रकला है, दो क्वेश्चन उसमें से आते ही आते हैं, इंपॉर्टेंट है वो, ठीक है, और जनजाति में से भी आपके एक दो क्वेश्चन आ ही जाते हैं, तो इससे बेटर तरीका नहीं मिलेगा पढ़ने का, इंटरेस्टिंग। चलिए, बिकॉज मैंने हैंडराइटिंग का बहुत ध्यान रखा, ऊपर से इसको हाईलाइट भी तो किया है भाई। चलिए जी स्टार्ट कर लेते हैं। राजस्थान की प्रमुख जनजातियां सबको पता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि सबसे ज़्यादा जनजाति जो है वो उदयपुर में निवास करती हैं और सबसे कम करती हैं बीकानेर में। दो क्वेश्चन ये हुए। प्रतिशत के आधार पर अगर बात करते हैं तो बांसवाड़ा में तो करती हैं सबसे ज़्यादा और सबसे कम करती है नागौर में। हो गया जी आपका, ध्यान रखना है, उदयपुर में सबसे ज़्यादा, बीकानेर में सबसे कम। प्रतिशत की बात की जाए अपने तो बांसवाड़ा में सबसे ज़्यादा और नागौर में सबसे कम, ठीक है। अब है मीणा जनजाति। आप में से कौन-कौन मीणा है जो कि इस जाति से बिलोंग करते हैं, वीडियो को वॉच कर रहे हैं, कमेंट करके दसियो मुझे। बहुत ही अच्छी जनजाति है भाई, ठीक है, मीणा जनजाति, और बहुत ज़्यादा भी है हमारे राजस्थान के अंदर और सबसे पढ़ी लिखी जनजाति है ये। चलिए इसके बारे में जानते हैं। बहुत इजी है इसको लर्न करना। सबसे पहली बात आप सबको ही पता है, ये तो बताने की ज़रूरत ही नहीं, दो तरह के तो आपके मीणा होते हैं, दो भाग हैं इनके, चौकीदार और ज़मींदार, ठीक है। जो चौकीदारी का काम करते थे पहले वो चौकीदार, और जिनके पास ज़मीन थी ज़मींदारी का काम करते थे वो ज़मींदार, ठीक है। जनजातियों में प्रथम स्थान पर है ये जनजाति भाई, हल्की फुल्की नहीं है। सबसे ज़्यादा उदयपुर में निवास करते हैं मीणा जनजाति के लोग, ठीक है जी। मीणाओं का शाब्दिक अर्थ क्या है? मीन मतलब मछली। मीणाओं का पवित्र ग्रंथ भी फिर क्या है? मीन पुराण ही होगा, मत्स्य पुराण बोल सकते हो, ठीक है। रचनाकार कौन है मत्स्य पुराण के? मगन मुनि है ये, ग है ग, ध्यान देना इस पे, ग, मगन मुनि है, ठीक है जी। इतना लान हो गया होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं, रिपीट कराने की जरूरत भी नहीं है। उत्पत्ति किससे हुई है ऐसा माना जाता है? मीन भगवान से हुई है, ठीक है। सब कुछ नाम में बता दिया। प्रिय पक्षी कौन है इनका? मोर है। मुखिया को पंच पटेल कहा जाता है, जो मुखिया होता है ना इनमें, उसे पंच पटेल कहते हैं पंचायत में, और पंचायत को कहते हैं चौरासी। ये ध्यान रखने वाली बात है, ठीक है। क्वेश्चन आ जाता है कि पंच पटेल किस जनजाति से बिलोंग करता है, किस जनजाति से संबंध है इस वर्ड का, या इसका मतलब क्या है, मतलब ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। पंच पटेल टर्म टर्म्स से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम में।
ठीक है जी। तो मुखिया को पंच पटेल कहते हैं और पंचायत को चौरासी कहते हैं। जो भी मीणा है जो इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं, कि आपको पता है कि ऐसा कहते हैं? कमेंट करके दसियो ज़रूर। आगे चलते हैं, कच्चे घरों को क्या कहते हैं? टापरा या छपरा, ये तो पता होगा आपको, ठीक है। और इनमें जो डिज़ाइनिंग की जाती है, जिस तरह से मांडना जो किया जाता है उसको मोरनी मांडना कहते हैं, ठीक है, मोरनी मांडना। ताराभात की ओढ़नी का प्रचलन है, ये ध्यान रखिएगा इस चीज़ को कि ओढ़नी कौन सी, ताराभात की, किन की, मीणाओं की। महिलाओं का गले का जो प्रमुख आभूषण है, एक तो खुंगाली है और एक सीता रानी है, रानी रामी नहीं है, सीता रानी, ठीक है, एक खुंगाली और सीता रानी। क्वेश्चन कैसा बन सकता है भाई कि खुंगाली कहाँ पहना जाता है, गले में, ठीक है, सीता रानी कहाँ पहना जाता है, गले में, या ऐसा पूछ सकते हैं कि इनका संबंध किस जनजाति की महिलाओं से है। फिर है अपना जंगलों में बने घरों को क्या कहते हैं, मेवासे कहते हैं भाई, जंगलों में बने, वो कच्चे मकान थे टापरे तो ठीक है, जंगलों में बने घरों को तो मेवासे कहते हैं। अब एक चीज़ आ गई आपके जयराम पेशा कानून के विरुद्ध। जयराम पेशा कानून था क्या बेसिकली, वो पता होना चाहिए। इसमें क्या था भाई कि कहीं भी चोरी हो जाए तो उसमें मीणाओं का ही नाम लगा दिया जाता था। तो एक रूल बनाया गया था कि भाई रोज़ मीणाओं को चौकी में आके अपनी एक बार जाके हाजिरी लगानी होती थी, और अगर नहीं लगाई तो चोरी का इल्ज़ाम उसके ऊपर आ जाता था। तो इस चीज़ के अगेंस्ट, इसके विरोध में इन्होंने क्या किया था, आंदोलन किया था। यही जयराम पेशा कानून था। इसके विरोध में आंदोलन किया गया। कब किया गया था? 1944 को। ध्यान रखना है, नीम का थाना, ठीक है भाई, जो नीम, जहाँ पे नीम का थाना है वो नीम का थाना सीकर, ठीक है। नेतृत्व मगन मुनि ने ही किया था, इन्होंने ही रचना की थी मीन पुराण की। चलता रहना चाहिए सब माइंड में, स्टोरी की तरह पढ़ना है इसको। मीणा जनजाति को बहुत ही अच्छी जनजाति है भाई। अगर कोई मीणा पुरुष दूस, दूसरी, अरे यार ये फोन ना थोड़ा फ्लो खराब कर देता है एक तो मेरा गाइस। चलिए आप अपन तो पढ़ते जाते हैं। अगर कोई भी मीणा पुरुष, ठीक है, ये स और श का थोड़ा सा हो जाता है, मैनेज कीजिएगा, और हंसने की इच्छा कर रही है तो पॉज करके हंस लेना, इट डजेंट मैटर, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई मीणा पुरुष, ठीक है, दूसरी जनजाति की महिला से विवाह करे तो उसे सुरतेवाल मीणा कहा जाता है। क्या कहते हैं? सुरतेवाल मीणा, ठीक है जी। आगे बात करते हैं, मीणा जनजाति के जो लोग हैं, ठीक है, वो भूरिया बाबा जो है उन्हें मानते हैं, तो उनकी झूठी कसम नहीं खाते भाई, ठीक है जी, और खा भी लेते हैं तो कुछ नहीं होता, ठीक है। फिर पवित्र तीर्थ स्थल जो है इनका कौन सा है? रामेश्वर धाम। रामेश्वर धाम कहाँ है? सवाई माधोपुर में, ठीक है। इसे मीणाओं का प्रयागराज भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? प्रयागराज मीणाओं का, ठीक है, रामेश्वर धाम सवाई माधोपुर। प्रमुख देवता है भुज देवता, और भूरिया बाबा के झूठी कसम नहीं खाते हैं, मत खाना भाई। वर वधु को लाडा लाडी कहते हैं, कुछ नई बात नहीं है, सबसे पढ़ी लिखी जनजाति है, मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है।
सबसे ज़्यादा नगरों में निवास करने वाली जनजाति भी मीणा जनजाति है। गोत्र कितने हैं भैया आपके? बावन सौ, पाँच हज़ार दो सौ तो गोत्र ही है। अब देखिए रावत मीणा जो है वो अजमेर में सबसे ज़्यादा मिलते हैं। पड़ीहार मीणा जो है वो पाडे का मांस खाते हैं, ठीक है, इसलिए पड़ीहार मीणा कहते हैं। मेला मीणा जो है वो सभी प्रकार का मांस खाते हैं और टोंक में सबसे ज़्यादा मिलते हैं भाई, मत खाया करो, ठीक है। फिर आगे है समरिया मीणा। समरिया मीणा जो है ऐसा कहा जाता है वो चमड़े का कार्य करते हैं, वो समरिया मीणा होते हैं। मछली का मांस खाना यहाँ पे निषेध है, क्योंकि मछली तो उत्पत्ति ही मीन से मानी जाती है, ठीक है, मीन भगवान से उत्पत्ति मानी जाती है, तो इसलिए मछली का मांस खाना इसमें निषेध है मीणा जनजाति में। फिर है आपका <clears throat> अब देखिए सीकर के मीणा जो है वो तो जीण माता की पूजा करते हैं। जयपुर के मीणा ज से जयपुर, ज से जमवाय माता और अन्नपूर्णा माता, इनकी पूजा करते हैं। भरतपुर के मीणा करते हैं दुर्गा माता की, अलवर के मीणा करते हैं नारायण माता की, ठीक है, और करौली के मीणा करते हैं क से क केला देवी। अब देखो क से क तो हो गया आपका, ज से ज हो गया, फिर अन्नपूर्णा ध्यान रह जाएगा। सीकर के जो है वो जीण माता की करते हैं, ये आपको शायद ध्यान होगा। अब भरतपुर में कर लीजिए दुर्गा माता, अलवर में हो गया नारायण माता, ठीक है जी। तो ये तो हो गया आपका मीणा जनजाति। इसमें मुझे लगता नहीं कुछ रिवाइज करवाने लायक है, आप वीडियो को पॉज करके पहले से रिवाइज करेंगे, भूरिया बाबा की कसम है भाई, रिवाइज ज़रूर कर लेना इसको, ठीक है। उसके बाद भील जनजाति को आप पढ़ेंगे फिर। चलिए मैं स्टार्ट करवा रही हूँ भील जनजाति। जनजातियों में दूसरा स्थान है भील जनजाति का। सबसे ज़्यादा कहाँ पर ये बांसवाड़ा और उदयपुर में, सबसे ज़्यादा बांसवाड़ा उदयपुर में भील पाए जाते हैं। शाब्दिक अर्थ होता है तीर चलाने वाला। कर्नल जेम्स टॉड, जिसको कि घोड़े वाला बाबा कहते हैं, इन्होंने अत्त मचाई राजस्थान के अंदर, ठीक है। तो देखिए इन्होंने क्या किया है, भीलों को वनपुत्र कहा है कर्नल जेम्स टॉड ने। भीलों का जो रणघोष होता है वो फायरे फायरे होता है। क्या होता है भाई? फायरे फायरे। घरों को बोलते हैं कू, ठीक है जी। और बहुत से घर जब एक साथ होते हैं उसे बोला जाता है पाल, और जब मुखिया होता है उसे बोलते हैं पालकी, ठीक जी। और गांव का जो मुखिया होता है उसे बोलते हैं गमेती। नई नई वर्डिंग्स आ गई, गमेती आ गया, पालकी आ गया, पाल आ गया, कू आ गया, फायरे फायरे, ठीक जी। तो देखिए ग से तो गांव गमेती बोलेंगे गांव के मुखिया के, बहुत सारे घर जो होंगे उन्हें पाल बोलेंगे और मुखिया को बोला जाएगा पालकी, ठीक है। <coughs> सॉरी, घरों को बोला जाएगा कू। आगे देखते हैं, विवाह जो होता है, विवाह को कहा जाता है लीला मोरिया। विवाह को कहा जाता है लीला मोरिया, ठीक है। विवाह भी एक लीला ही तो है, लीला मोरिया। वैवाहिक देवी और देवता भी हैं। वैवाहिक देवी तो हो गई भराड़ी और वैवाहिक देवता हो गए टोटम।
वैवाहिक देवता हो गए टोटम, ठीक है। पथरक्षक देवी है पथवारी, ये तो ध्यान रह जाएगा, पथवारी पथरक्षक देवी है भीलों की। मृत्यु बोझ को क्या कहा जाता है? लोकाई, कांदिया या फिर कायटा, ठीक है। रोक लोकाई, कांदिया या फिर कायटा किसको कहते हैं? मृत्यु भोज को। भील क्षेत्र को कहते हैं भोमट या फिर मगरा। भील क्षेत्र जो है उसे कहा जाता है भोमट या फिर मगरा। दो प्रकार की धोती पहनते हैं ये। देपाड़ा, धोती को तो देपाड़ा कहेंगे, जो तंग धोती है उसको देपाड़ा कहेंगे, जो ढीली धोती है, ढीली गलत लिखा है, ठीली लिख दिया है, ढीली धोती को खोयतू बोलते हैं। क्या बोलते हैं जी? खोयतू, ठीक है। देपाड़ा और खोयतू दिमाग में सेट कर लो, अज्यूम कर लो भाई कि अपन तंग धोती पहन रहे हैं तो वो तो हो गई खेयतू, खुल खुलेगी नहीं भाई, ठीक है, तो ख से ध्यान रख सकते हैं। और जो ढीली, सॉरी गलत बोल दिया है, जो भाई जो आपकी तंग होगी वो तो देपाड़ा होगी, ठीक है, और जो ढीली है वो खुल जाएगी तो खोयतू, ठीक है, खोलतू कर लो, खोयतू हो जाएगा, ठीक है जी। आगे चलते हैं। सिर का साफा उसको बोलते हैं पोत्या, ठीक है जी, सिर का साफा पोत्या। महिलाओं के अधोवस्त्र मतलब जो ऊपर के जो वस्त्र है उसे बोलते हैं कच्छाबू, अंगोछा, ठीक है। पेय पदार्थ को बोलते हैं ताड़ी, महुड़ी, और ये बनता किससे है? इसे भीलों का सोमरस कहते हैं और महुआ के फूलों से बनती है ये, ठीक है, महुड़ी या फिर ताड़ी। पवित्र वृक्ष भी इनका महुआ ही है और भीलों का कल्प वृक्ष भी महुआ को ही कहते हैं। फिर है कृषि। कृषि जो करते हैं उसे बोलते हैं, कौन कौन सी कृषि करते हैं? चिमाता, दजिया, झूमिंग, वालरा, ये तो कृषि है इनकी, कौन कौन सी करते हैं खेती है, ठीक है। झूमिंग आप जानते होंगे, वालरा आप जानते होंगे, नए आपके दो आ गए। उसके बाद में नृत्य हमने पढ़े थे, नृत्य में एक बार देख सकते हो आप, गेर, गवरी, राई, नेजर, ट्रिक बता रखी थी इनकी। द्विचक्री, हाथी मना, घूमरा, रमणी, अगर नहीं देखा है तो देख लीजिएगा वीडियो को। कांडी शब्द को अपमानजनक शब्द मानते हैं, इसका शाब्दिक अर्थ होता है तीर चलाने वाला। पाडा शब्द जो है इसको तो सम्मानजनक मानते हैं, ठीक है, इसका अर्थ होता है शक्तिशाली। अब देखिए अगर कांडी शब्द बोल दोगे तो बढ़िया आपकी खातिरदारी कर दी जाएगी, धुन दिया जाएगा आपको बढ़िया, तो ये शब्द तो नहीं बोलना है, ठीक है। और पाडा शब्द जो है ये बोल लो तो बहुत आपकी खातिरदारी होगी, आपका सब खाना पीना बढ़िया होगा, सोमरस आपको पिलाया जाएगा, क्योंकि वो सम्मानजनक शब्द माना जाता है। अब है मेले इनके, घोटिया अम्बा का मेला पता होगा आपको, बांसवाड़ा, और कब लगता है? चैत्र की अमावस्या को। घोटिया अम्बा का जो मेला है बांसवाड़ा में लगता है चैत्र की अमावस्या। गोटिया अम्बा का मेला बांसवाड़ा चैत्र की अमावस्या। फिर अगला है आपका वेणेश्वर, सबको पता है, डूंगरपुर, ठीक है।
देखिए, वेणेश्वर, डूंगरपुर र से र, ठीक है, ऐसा ध्यान रख सकते हैं, ये भी र पे खत्म, वो भी र पे खत्म। और ये लगता है माघ की पूर्णिमा को, वेणेश्वर का माघ की पूर्णिमा को। भील जनजाति के लोग इसमें अपना जीवन साथी चुनते हैं, ठीक है। केसरिया कालाजी, केसरिया नाथ, कालाजी या ऋषभ देव जी का जो मेला है वो लगता है धुलेव, और धुलेव है आपका उदयपुर में, ध्यान रखना है। हम मेले पढ़ेंगे वैसे सारे, केसरिया नाथ या फिर कालाजी या फिर ऋषभ देव जी का जो मेला है आपका धुलेव उदयपुर में लगता है। आगे चलते हैं, चढ़ी हुई जो केसर, जो चढ़ती है ना केसर, उसके ऊपर पानी भी डाला जाता है, पानी चढ़ाया जाता है, तो उस पानी को पीकर, केसर वाला जो पानी है, चढ़ी हुई केसर का जो पानी है उसको पीकर झूठी कसम नहीं खाते हैं, और खा भी लो तो कुछ नहीं होता है, ठीक है जी। माणिक्य लाल आदिम जनजाति शोध संस्थान इंपॉर्टेंट है। माणिक्य लाल आदिम जनजाति शोध संस्थान जो है उदयपुर में है, और ये क्या काम करता है, भीलों की संस्कृति को बचाने का कार्य ये करता है संस्थान, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, कितना बड़ा हो गया जी, तेरह मिनट का हो गया वीडियो। यदि कोई भील किसी सैनिक के घोड़े को मार देता है तो उसे पाखरिया कहा जाता है भाई, ठीक है। अगर सैनिक के घोड़े को मार देगा तो पाखरिया कहा जाता है। रोग के उपचार की विधि होती है डाम देना, ठीक है। दाम देते थे ना हम जब पढ़, हम छोटे थे खेलते थे, दाम देते थे, ठीक है, वो डाम देना है इसमें, ठीक है, रोग का उपचार। गांव में सबसे बड़े बुजुर्ग व्यक्ति को डाहल कहते हैं। विवाह के अवसर पर लाल साड़ी जो पहनी जाती है सिंदूरी कहते हैं, और पीले लंग, पीला जो लहंगा होता है उसे पीरिया कहते हैं, पीलिया नहीं कहते, पीरिया कहते हैं, ठीक है जी। भील जनजाति में सुघटिया व हमसीड़ो तो लोकगीत गाएंगे। कौन से लोकगीत हैं? सुघटिया और हमसीड़ो। और स्त्री और पुरुष दोनों साथ मिलकर ये गीत गाते हैं। और बोली कौन सी है इनकी? वागड़ी, बांगड़ी नहीं है, वागड़ी बोली है, वागड़ी, ठीक है, वागड़ क्षेत्र वाली वागड़ी बोली है। तो ये तो हो गए आपके, मैं इसमें रिपीट इसलिए नहीं करवा रही, वीडियो की लेंथ ज़्यादा हो जाएगी आपको। तो देखो, एक तो ये केसर के पानी की कसम है जो भील है, ठीक है, और जो मीणा है उन्हें आपकी भूमिया भूरिया बाबा की कसम है। तो इसको रिवाइज करके उसके बाद ही वीडियो के बाहर निकलेंगे आप, ठीक है जी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, कुछ भी अच्छा लगा तो कमेंट करके दसियो, मेहनत कर रहे हैं भैया अपन, ठीक है, तो आपको थोड़ा सा अप्रिशिएट करना चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you. आप लोग बहुत तरक्की करें, यही विशेष है ऑलवेज।